अरे वा आ गई मेरा अंदाज यह कह रहा है कि इस पैकेट में जरूर खाने की चीज है अरे वा मेरे पती पर मेस्वार आपने बिल्कुल सही अंदाज लगाया है इसमें मेरी नई सेंडिल है यह मम्मी मम्मी आ गई नहीं समझे! मुझे पैसा दो आईफोन लेना है! अब अब सुगर कहें का आइफोन लेगा? तुझे पता भी हो कितने का आता है? अरे पापा, उसमें क्या भी लोग पता कर लेते हैं! हेलो गुगल! आईफोन कितने का आता है? बताई देओ जी हमें खरीदना है खांदान तुम मर गया रेजू सुनता सुनता ये जना बाइफोन चलाएंगे अब एक सुवर कहेंगा क्यों बेश्टी करवा रहा है पापा मैं कुछ नहीं यानता मुझे पैसा दो पैसा अबे जब पैसा हाई नहीं तो कहां से देदू कुछ पैसा बचा के बेटे को नहीं दे सकते अच्छा अब तुम्हारे कहने का मतलब है जो साम को मैं एक पवगा दारु पीता हूं उसमें से पैसा बचा के इस नालायक को दूँ हाँ तुम सराम में बहुत पैसा बर्बाद करते हो अब बंद करो अरे तुमने का मुझे बेवकूब समझ के रखा है मुझे कहती हो तारू मसे पैसा बचा के बेटे को दो और तुम जो ब्यूटी पारलर में पांच हजार का बाड़ा करा के आती हो उसका क्या अरे तुम मैं तुमें सुन्दर लगू इसलिए अच्छा तुम मैं भी तो इसलिए पीता हूँ कि तुम मुझे सुन्दर लगे अरे तुम लोग आपस में लड़ना बंद करो मुझे पैसा दोगे कि नहीं अबे हट पैसा चाहिए जब देखो तब पापा ये ले दो हो ले दो अबे सुगर कहीं का कुछ तो सरम कर तो सरमा जी की बेटी को देख हर बाद टाप करती है हाँ तो पापा एक काम करते है उसको अपने घर की बहु बना लेते है क्या बोला? अरे पापा हो टाप करती है कि नहीं करती है इससे मेरे पैसे से क्या संबंध है संबंध है बेटा तु जब तक टाप करेगा नहीं तुझे एक रुपिया नहीं मिलेगा अरे यारे सरमा जी की बेटी ना मझे बहुत डिस्ट्रप करती है लगता है उसको टकाना पड़ेगा क्या बोला? कुछ नहीं तो जा बाहर घुमों किया दिन बार घर पी पड़े रहता है नहीं जाओंगा, नहीं कुछ करूंगा जा रहाओ पबजी खेलने देखो, यह हैसन सकार अबे ओ सुवर कहीं का अगर तु ऐसे रात दिन मोबाल में लगा रहा ना तो बेटा तुझे कुछ मिले ना मिले तुझे एक चस्मा जरूर मिलेगी आईए आईए हमारे परचार गाड़ी के पास आईए और चार सो रुपे में जिन्दगी भर बैट के खाईए अरे वाँ मेरी जान अब मजा आएगा अब सुन तु चाहे खाना बना चाहे ना बना समझी आ रहा हूं मैं कहां है कहां है चार सो रुपे में जिन्दगी भर खाना दाब जी यह क्या है चार सो रुपे में जिन्दगी भर बैट के खाईए अबे तेरी तो चल्फाक साले यहां से अला बोला चार सो रुपे में जिन्दगी भर बैटके खाईए अब बेच रहा कुरसी अरे क्या हुआ खान आई अरे वो साला कुरसी बेच रहा खाना थोड़ी ना क्या तुम्हें एक बात बताओं पता नहीं क्यों जब मैं सूट पहन कर सबजी लेने जाता हूँ ना तो दुकानदार मुझे महेंगी सबजी दे देता है और वहीं जब मैं महला कूर्टा पैजामा पहन कर सबजी लेने जाता हूँ तो सबजी सस्ती मिलती है तुमना एक काम करो हाथ में एक कटोरा लेकर जाया करो क्या पता सब्जी फिरी में मिल जाए अरे जब यह पागल हो गई है चलिए अच्छा बना किला यह खुद बना लो बना किला मेरे सर में तेज दर्द है हाँ तो मेरे भी गले में दर्द है अच्छा तो तू ये काम कर तू आ मेरा सर दबा और मैं तेरा गला दबाता हूँ रुक भाग कहां रही है